जय श्री राम सभी भाइयों को, आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। तो आज का अपना वीडियो रहने वाला है LAXMII movie के ऊपर। तो आज के अपने इस वीडियो में हम LAXMII movie की कहानी के बारे में और उस पर छोटा सा रिव्यू करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अगर हमारे वीडियो में नए हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं LAXMII movie की कहानी के बारे में। तो फिल्म की कहानी आसिफ यानी अक्षय कुमार से शुरू होती है। उसको भूत प्रेत पर यकीन नहीं है। वह अपनी पत्नी रश्मि यानी कियारा के साथ बेहद खुश है, लेकिन इस शादी से रश्मि के परिवार वाले खुश नहीं है। वह हिंदू मुस्लिम वाले मसले पर ही कायम है। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब आसिफ को रश्मि के मम्मी पापा को मनाना पड़ता है, तभी वह उसके घर जाता है, लेकिन वहाँ उसके शरीर में लक्ष्मी की आत्मा प्रवेश होती है। इसके बाद एक के बाद एक हत्याएँ होती रहती है। ऐसा लक्ष्मी के साथ क्या हुआ था जिसकी वजह से आसिफ के शरीर में वह प्रवेश करती है, यह फिल्म का सार है और यही फिल्म का राज भी है। लेकिन स्क्रीन प्ले इस कदर लाचार है कि आगे क्या होना है पहले से पता होता है। ज़बरदस्ती का ड्रामा है। कुछ दृश्य अच्छे हैं लेकिन फिल्म खास डरावनी नहीं है। कंचना 2011 की साउथ इंडियन हिट है, इसलिए तब से अब तक बहुत कुछ बदल भी चुका है। वर्तमान परिस्थिति में कहानी उलझी लगती है। हॉरर और कॉमेडी का मिश्रण करने के चक्कर में दोनों के साथ पूरी तरह से न्याय नहीं हो पाया है। कहानी की सोच अच्छी है, कलाकारों ने अच्छा अभिनय किया है, खास तौर से शरद केलकर ने और बम बम भोले वाले गाने में भी ग्रैंड पिक्चराइजेशन किया है। और अगर बुराई की बात करें तो ज़बरदस्ती का फैमिली ड्रामा अच्छा नहीं लगता है, कई बेकार डायलॉग भी है। नौ साल के गैप के बावजूद फिल्म के विजुअल्स पुराने ठहरे लग रहे हैं। कंचना कंचना वाली कॉमेडी फीलिंग मिसिंग है। हिंदू मुस्लिम मसले को लेकर बेवजह ही ज्ञान दिया गया है। हिंदू बाबा बता रहे हैं कि घर में भूत है, लेकिन भगाने वाले मुस्लिम बाबा ही आएंगे। ऐसे कई घिसे पिटे दृश्यों से फिल्म बटी हुई लग रही है। प्यार के लिए प्रेमिका के परिवार को मनाना, पता नहीं कब बॉलीवुड वाले इससे बाहर निकलेंगे। अक्षय कुमार ने एक महिला के किरदार में अच्छी जान डाली है, लेकिन कई जगह वह अक्षय ही लगे हैं। इस लिहाज से उनके अभिनय में थोड़ी कमी लगती है। कियारा के लिए फिल्म में बहुत कुछ करने के लिए नहीं था। मनु ऋषि और राजेश शर्मा ने भी खास कमाल नहीं दिखाया है। अश्विनी और आयशा रजा का अभिनय भी अत्यधिक बनावटी लग रहा है। फिर भी किसी की तारीफ होनी चाहिए तो शरद केलकर की, छोटी सी की भूमिका में दम डाल दिया। फिल्म LAXMII तमिल भाषा की कंचना फिल्म का हिंदी रीमेक है, लेकिन फिल्म तमिल भाषा वाली फिल्म के मुकाबले अधिक असर छोड़ने में कामयाब नहीं हो पाती है।